अपना टॉपिक है वेरिएशन इन gravitational acceleration, गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन।
परिवर्तन।
तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन सरफेस पर यानी सतह पर तो होता है G M E upon R E square, जिसका मान निकाला सोल्व करके और निकाला था और वो आया था four by three pi R G D, यही था।
R E square.
और इन दोनों को सोल्व कर लो आप, आंसर क्या मिलेगा आपको 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब क्या इस जी के मान में चेंज आता है? तो मैं कहूँगा हाँ, जी के मान में चेंज आता है। किसके साथ? तो अपन जब हाइट पे जाएँगे तब भी जी का मान चेंज होगा, अपन अर्थ में डेप्थ में जाएँगे तब भी जी का मान चेंज होगा। यदि अपन रोटेशन कर रहे हैं, अर्थ एक्चुअली रोटेट करती है, और अपना जो आंसर था G M E upon R E square, ये तब है जब अर्थ क्या है आपकी स्टेशनरी, बट प्रैक्टिकली स्टेशनरी थोड़ी है, वो जो कंटिन्यूअसली क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। और एक अपन ने अर्थ को मानता स्पेरिकल, क्या मानता? स्पेरिकल, बट प्रैक्टिकली जो अर्थ है वो पोल्स पे क्या है, थोड़ी सी फ्लैट है, यानी जो ध्रुव है वहाँ पर थोड़ी सी क्या है, चपटी है वो। तो चार जगह पर अपन डिस्कस करेंगे variation in gravitational acceleration due to height, due to depth, due to rotation और ड्यू टू साइज। सबसे पहले डिस्कस करते हैं अपन ड्यू टू हाइट। जैसे मान लेता हूँ मैं कि ये सरफेस है अर्थ की, तो सेंटर से डिस्टेंस कितनी है आर ई, अर्थ का मास कितना है एम ई, अर्थ की रेडियस आर ई। तो अर्थ की सरफेस पर, अर्थ की सरफेस पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कितना आएगा बेटा, G M E upon R E square.
Sir.
लिखा है यहाँ पर कि gravitational acceleration at earth surface, इसको लिखा मैंने किससे है, जी से, और इसका आंसर कितना आएगा G M E upon R E square.
जी से। G R E
अब आप जा रहे हो एच हाइट पर, तो अब यदि एच हाइट पर हो आप तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई सेंटर से, आर ई प्लस एच। भाई जब ये पॉइंट यहाँ था तो फॉर्मूले में क्या आया, आर ई, जब यही पॉइंट यहाँ आ गया तो अब डिस्टेंस कितनी होगी आपकी, R E plus H.
R E R E plus H
तो अपन ने कहा भाई एच हाइट पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, तो gravitational acceleration at height H, G dash से डिनोट कर रहा हूँ इसको मैं, यानी यहाँ पर जो एक्सेलरेशन है उसको किससे डिनोट कर रहा हूँ मैं, जी डैश से।
H
तो जी डैश कितना हो जाएगा आपका, G M E divided by R E plus H का होल स्क्वायर। ये है इक्वेशन नंबर वन और ये है इक्वेशन नंबर टू।
two
मैं टू में वन का डिवाइड कर रहा हूँ, इक्वेशन टू में वन का डिवाइड कर रहा हूँ, कर देते चलो।
divide
इक्वेशन टू में मैंने डिवाइड किया वन का, बिकॉज मैं रेशियो निकालना चाह रहा हूं कि जी डैश और जी में कितना अनुपात आया है, क्या रेशियो आया है। तो जी डैश अपॉन जी कितना आ जाएगा, देखो जी डैश कितना बेटा आपका, जी डैश तो है आपका G M E upon R E plus H, इसका होल स्क्वायर। अब जो जी होगा वो नीचे आएगा और सॉल्व करते हैं हम इसको क्या करोगे आप, रिवर्स करके मल्टीप्लाई कर दोगे। तो मैं इसको अभी के अभी रिवर्स करके मल्टीप्लाई कर रहा हूं, उल्टा किया इसको, तो क्या आ जाएगा आपका R E square divided by G M E.
R E
ठीक है, चलो अब सोल्व कर लो। देखो जी एम ई से जी एम ई कैंसिल, तो यहां पर आ गया ये आपका R E square divided by R E plus H का होल स्क्वायर।
can
अब देखो मुझे ना जो डिनोमिनेटर है उसमें से आर ई कॉमन लेना है, क्या लेना मुझे आर ई कॉमन, तो आर ई प्लस एच, और मुझे यहां से किसी तरह से आर ई कॉमन लेना है, तो कॉमन कैसे लूं, तो उसका तरीका करते हैं कि मैंने क्या किया, आर ई का तो मल्टीप्लाई किया और आर ई का क्या कर दिया मैंने डिवाइड।
common divide divide
अब यहां से आर ई क्या जाएगा मेरा बाहर आ जाएगा, जो ये आर ई बाहर आएगा तो वो क्या हो जाएगा, आर ई स्क्वायर हो जाएगा।
बाहर
तो ये हो जाएगा आर ई स्क्वायर, जो यहां से अपन ने आर ई बाहर लिया तो ये हो गया आर ई स्क्वायर, और यहां पर तो क्या रह जाएगा one plus H upon R E का होल स्क्वायर।
square plus H R E
इस आर ई स्क्वायर से ये आर ई स्क्वायर क्या हो गया कैंसिल।
cancel
अब मैं इसको ऊपर लेके जा रहा हूं, जब बेस पूरा ऊपर जाएगा तो उसकी पावर क्या हो जाती है माइनस, तो ये आ गया one plus H upon R E, इसकी पावर माइनस टू।
minus R two
ठीक है, तो जी डैश अपॉन जी कितना आ गया one plus H upon R E की whole power minus two.
plus H minus
G के जी डैश क्या है, gravitational acceleration at height H, गुरुत्वीय त्वरण एच ऊंचाई पर। जी क्या है, ग्रेविटेशनल एक्सीलरेशन एट सरफेस, सतह पर गुरुत्वीय त्वरण।
एच ऊंचाई, आर ई रेडियस।
रेडियस।
ये तब करते हैं अपन जब आपकी ऊंचाई बहुत ज्यादा हो। ये फॉर्मूला कब लगाएंगे अपन?
जब ऊंचाई बहुत ज़्यादा।
ऊंचाई बहुत ज्यादा हो, हाइट बहुत ज्यादा हो। अब एक स्पेशल केस करना है कि हाइट ज्यादा नहीं है, 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर इतना ही है, 1 kilometre 2 kilometre 10 kilometre 20 kilometre 50 kilometre इतनी ही है। यानी ये जो एच है ना, ये एच बहुत ज्यादा नहीं है। तो अब जब एच बहुत ज्यादा नहीं है तो आर ई तो कितना होता है, अर्थ की रेडियस कितनी होती है, 6400 किलोमीटर। एक चीज समझना, एक स्पेशल केस करा रहा हूं कि भाई आर ई जो है वो तो है आपका 6400 किलोमीटर। अब मैं जो एच है ना, मान लो ज्यादा से ज्यादा कितना होगा, मैं कह रहा हूं चलो यही ले लेता हूं मैं, 64 ही ले लेता हूं, ये लो, इतना ले लिया मैंने, एच ले लिया। एक बार कैलकुलेट करना बेटा, एक बार कैलकुलेट करो, क्या H upon R E calculate करो, क्या करो, एच अपॉन आर ई करना एक बार। तो H upon R E, H कितना है ये रहा, और आर ई कितना है ये रहा। अब देखो ये कैंसिल हो गया, कितने बार अप्रोक्सीमेट लिया है, 10 टाइम्स, तो भी आंसर कितना आ गया 1 अपॉन 10, यानी 0.1 है या ना।
Yes sir.
मान लो 0.1 है और 0.1 का स्क्वायर करता हूं मैं, कितना आएगा 0.01, और 0.1 का क्यूब करूं तो,
Zero one. Zero zero one.
तो इस 0.1 के रेस्पेक्ट में ये और ये तो क्या हो गए, नेग्लिजिबल हुए कि नहीं हुए। सर ये क्यों बताया, मैं रीजन दे रहा हूं इसका, अब समझना। जैसे 1 प्लस एक्स का स्क्वायर करो, 1 plus two x plus x square, 1 plus x की पावर में 3 करता हूं तो 1 plus three x plus three x square plus x cube. अब देखो यदि एक्स की वैल्यू है ना बहुत छोटी है, 0.01 है, एक्स स्क्वायर कितना आ जाएगा, 0.0001, खत्म हो गया एक्स स्क्वायर की टर्म। तो एक्स क्यूब किया तो 0.00001, हाँ या ना। यानी यदि एक्स बहुत छोटा है तो आप इस टर्म को भूल सकते हो, इसमें इस टर्म और इस टर्म को भूल सकते हो, तो बचा कितना, 1 प्लस टू एक्स, बचा कितना,
One plus one plus three x.
तो वन प्लस एक्स कितना बचेगा? One plus two x. One plus x का होल क्यूब कितना बचेगा? वन प्लस थ्री एक्स।
थ्री एक्स
तो ऐसे ही वन प्लस एक्स की पावर माइनस टू हो तो कितना आएगा? वन माइनस टू एक्स। कब?
जब
जब एक्स क्या है? बहुत ज्यादा छोटा।
छोटा।
हाँ या ना?
यस
अब अपनी बात पे वापस आते हैं। देखो इधर, ये तो हो गया जब हाइट क्या है? बहुत ज्यादा है। और मैं कह रहा हूं नहीं, चलो हाइट बहुत ही कम है, स्पेशल केस कर रहा हूं कि जो एच है वो बहुत ज्यादा छोटी है किसे बेटा आपका? आर ई। तो अब बताओ मुझे, एच अपॉन आर ई ये बहुत छोटा टर्म आएगी भाई। एच तो मान लो जैसे है sixty thousand, sorry six hundred लिया था मान लो, और ये है सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड, तो एच अपॉन आर ई तो क्या आएगा? बहुत ज्यादा छोटा आएगा ना। उस केस में इसका आंसर बताओ, तो वन प्लस एक्स, अब एक्स क्या हो गया? बहुत ज्यादा छोटा, तो वन प्लस एक्स की पावर कितनी है?
छोटा।
N.
Minus
one plus x की पावर एन, तो ये इससे मल्टीप्लाई तो होगा।
एन
देखो मैं यहाँ पहले एक बार सोल्व कर देता हूँ, one plus h upon R E, इसकी पावर कितनी है? माइनस। मैंने कहा एच जो है वो बहुत ज्यादा छोटा है किससे आपका?
आर ई से।
ये बहुत छोटा हो गया, और जब बहुत छोटा होता है, ये देखो यहाँ पे क्या लिखा, ये माइनस टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा डायरेक्ट। तो कर दूं मैं यहाँ पर आंसर क्या आएगा? One minus two h upon R. तो करना कुछ नहीं, ये जब बहुत छोटा हो, यानी मैं ऐसे बोलूं किस केस में, इस केस में इसको आप क्या लिख सकते हो, ये लिख सकते हो, ठीक है। तो मैं ये सोल्व कर रहा हूं यहाँ पे कि जब h जो है वो बहुत ज्यादा छोटा है किससे आपका आर ई से, तो सिंपली आप इस माइनस टू को अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हो।
आर ई
तो अब आंसर क्या आ जाएगा आपका? G dash upon g equal to
one minus two R E
one minus two h upon R E. या आप ये भी बोल सकते हो क्या, इस जी को मैं इधर भेज दूं बेटा, तो जी डैश कितना आ जाएगा बेटा? G one minus two h upon R E. हाँ या ना? किस केस में आप ये बात बोल रहे हो? हम बोल रहे हैं जब हाइट जो है वो क्या है, बहुत ज्यादा छोटी।
छोटी।
तो भाई केस कौन सा है कि जो एच है वो बहुत ज्यादा छोटा है किससे आपका? आर ई।
आर ई से।
तब जी डैश कितना आया? G one minus two h upon R E.
two R E
ये अपना आ गया आंसर, यही था। तो दो आंसर है यहाँ पे। आंसर कितने बेटा आपके? दो। दोनों में इधर वापस याद कराता हूँ आप। पहला G dash equal to G वो देखो मैं उसका आंसर लिख रहा हूँ। One plus H upon R E की होल पावर कितना आएगा? माइनस टू कब?
माइनस जब
जब हाइट नेग्लिजिबल नहीं है। हाइट क्या बहुत ज़्यादा, तब ये काम में लेंगे।
छोटी।
बोले हाइट बहुत कम है, एक किलोमीटर, दो किलोमीटर थोड़ी सी है तो अपन बोलेंगे साहब उस समय जी डैश कितना आएगा? G one minus two H upon R E.
G one minus two H upon R E.
बैठे नहीं बैठे, दो फॉर्मूले हैं, ये किसके लिए है?
Height बहुत ज़्यादा बड़ी जब हाइट बहुत ज़्यादा
बहुत ज़्यादा हाइट के लिए, और ये मतलब रेडियस से कंपेयर में हाइट क्या हो, कम, बहुत कम हो उस केस के अंदर। बैठ गई? ये तो पहला टॉपिक था आपका ड्यू टू हाइट।
हाइट।